कैल्शियम की कमी, जिसकी वजह से घुटने बहुत ज़्यादा दुखते हैं, कमर बहुत ज़्यादा दुखती है, हाथ पैर बहुत ज़्यादा दुखते हैं, जॉइंट में सूजन वगैरह आ जाती है, घुटने दुखते हैं, मांसपेशियाँ जो है ना अकड़ सी जाती हैं। और कई बार ऐसा होता है ना कि हम बैठते हैं तो खड़ा नहीं हुआ जाता या उंगलियों के जो जॉइंट्स हैं वो मुड़ जाते हैं तो सीधी नहीं होती हैं उंगलियाँ। और ख़ास करके दोस्तों तीस की उम्र के बाद ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और ख़ास करके औरतों को ये समस्या ज़्यादा होती है। मेरे साथ भी दोस्तों ये समस्या हो गई थी तो मैंने इस नुस्खे का प्रयोग करना शुरू किया और आप यकीन नहीं मानेंगे कि कुछ ही दिनों में मेरे शरीर में जो कैल्शियम की कमी थी वो पूरी होने लगी। ये जो नुस्खा मैं आज आपको बता रही हूँ ना, ये इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है ना कि कुछ दिन तक आप लगातार इसका प्रयोग करेंगे ना तो आपकी शरीर में कैल्शियम की मात्रा बढ़ने लगेगी, घुटने, हाथ, पैर, कमर का दर्द जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और 80 की उम्र में भी आप अपने शरीर में चुस्ती और फुर्ती महसूस करेंगे। तो सबसे पहले मैंने जो चीज़ यहाँ पर ली है ना वो है सौंफ। सौंफ जो होती है ना दोस्तों, हमारे हाजमे को तो बेहतर बनाती ही है, साथ ही साथ हमारे जोड़ों के लिए, हमारे घुटनों के लिए, हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही फ़ायदा करती है। ये हरी वाली सौंफ है जो कि हमारी किचन में हमेशा रहती है। हम अचार में इसका प्रयोग करते हैं, छौंक लगाने में इसका प्रयोग करते हैं, या फिर खाना खाने के बाद में जब पेट भारी भारी सा हो जाता है ना, तब भी हम इसका प्रयोग करते हैं। दोस्तों ये जो सौंफ है ना, ये खाने को, हाजमे को बेहतर भी बनाती है। दूसरी चीज़ जो हमें यहाँ पर लेनी है वो है फूल मखाना। इसको हम लोटस सीड्स भी कहते हैं और मखाना के नाम से भी हम इसे जानते हैं। ये जो नुस्खा है ना, रोज़ाना आपको नहीं बनाना है, एक बार बना करके इसको रख लेना है और बार-बार आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मखाने में फॉलिक एसिड, आयरन, जिंक और कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, जिससे आपको घुटनों का, कमर का, हड्डियों का जो दर्द है ना, वो बिल्कुल नहीं सताने वाला है। इतना ज़्यादा आपको ताकत महसूस होगी इस नुस्खे के प्रयोग से। ये जो दोनों चीज़ें हैं ना, ये आपको बराबर मात्रा में लेनी है। जैसे 100 ग्राम आपने सौंफ लिया तो 100 ग्राम आप मखाने का प्रयोग करें, या 200 ग्राम आपने सौंफ लिया तो 200 ग्राम आप मखाने का प्रयोग करें। चाहे तो आप इसे 15 से 20 दिन के लिए बना करके स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मखाने डाल दिए हैं ग्राइंडर में। इसके बाद हम इसमें सौंफ डाल देंगे। सौंफ में दोस्तों potassium, calcium, zinc, manganese, vitamin C, iron और भरपूर फाइबर होता है और ये शक्ति देने वाली होती है, आपकी शरीर की कमज़ोरी को भी दूर करती है। इसके बाद अगली चीज़ जो हम इसमें डालेंगे वो है काली मिर्च। आप चाहें तो साबुत काली मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप पिसी काली मिर्च का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन जो पिसी हुई काली मिर्च होनी चाहिए ना, वो घर पे पिसी हुई काली मिर्च होनी चाहिए। मैं जो ये काली मिर्च प्रयोग कर रही हूँ, ये मैंने घर पर ही पीस करके तैयार करी है। अब मात्रा कितनी लेनी है, जैसे आपने 100-100 ग्राम लिया है ना सौंफ और मखाना, तो 10 ग्राम के करीब आप काली मिर्च लें।
अगर आपने 50-50 ग्राम लिया है तो पाँच ग्राम के करीब आप काली मिर्च लें, मतलब टेन परसेंट आपको क्वांटिटी लेनी है काली मिर्च की। हड्डियों और जोड़ों के दर्द के लिए बेहद रामबाण होती है, दर्द निवारक होती है काली मिर्च। आपके जोड़ों की जो वात है ना, जो वायु है, उसको दूर करती है। अगर आप डालना चाहते हैं तो इसमें काली मिर्च का प्रयोग करें। अगर आप बिना काली मिर्च के प्रयोग करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन अगर काली मिर्च का प्रयोग करेंगे तो फ़ायदा आपको ज़्यादा मिलेगा। बच्चों को अगर आप ये नुस्खा देना चाहते हैं तो काली मिर्च का प्रयोग आप कम कर सकते हैं या फिर ना करें। अब मीठे में आपको क्या डालना है ये आप देखिए। इसमें मीठे का प्रयोग आपको मिश्री के रूप में करना है, यानी ये जो मिश्री होती है ना, धागे वाली मिश्री, इसका आपको मीठे के तौर पे प्रयोग करना है। चीनी का प्रयोग आप बिल्कुल ना करें, आ, मिश्री का प्रयोग करें और मिश्री भी धागे वाली मिश्री का प्रयोग करें। आप किराने की दुकान से धागे वाली मिश्री मांगेंगे ना, आपको आसानी से मिल जाएगी। ये जो मिश्री होती है ना, पूरी तरह से शुद्ध होती है और ख़ास करके अगर आप आ, किसी दवा का प्रयोग कर रहे हैं ना, तो धागे वाली मिश्री का ही आप इस्तेमाल करने की कोशिश करें। जैसे कि अभी गर्मी का मौसम है ना, तो मिश्री आपके शरीर को ठंडक भी देती है। तो मिश्री को पहले तोड़ करके आप छोटे-छोटे टुकड़ों में इसको आप कर लें, ताकि आप इसको ग्राइंडर में डालें तो ये आराम से पिस जाए। अगर आप इस तरह से बड़ा सा पीस डाल देंगे ना तो ग्राइंडर आपका ख़राब भी हो सकता है, इसलिए पहले इसको थोड़ा-थोड़ा तोड़ लें, उसके बाद में आप इसको ग्राइंडर में डालें। जितना मीठा आप खाते हैं ना, उतना मीठा आप इसमें मिला सकते हैं। अगर आपको धागे वाली मिश्री नहीं मिल रही है ना आसानी से, तो आप भूरा या फिर देसी खांड का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब इन सब अब इन सब चीज़ों को पीस करके हम इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। चाहे तो आप दो बार में इसका पाउडर तैयार करें, अगर एक बार में ये नहीं आराम से पिस पाता है, और बारीक पाउडर आप इसका तैयार करें। अब दोस्तों मैं आपको मखाने के साथ एक और नुस्खा बता देती हूँ। जैसे कभी-कभी कुछ लोग होते हैं जिनको शुगर या डायबिटीज़ वगैरह होती है, तो वो मीठे का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आप मखाने को और किस तरह से प्रयोग करें जिससे आपको फ़ायदा मिले। आपको क्या करना है, एक मुट्ठी के बराबर मखाने लेने हैं। अब हम एक बर्तन लेंगे और इसमें हम लगभग एक छोटा चम्मच देसी घी डालेंगे। घी सिर्फ इतना डालना है कि मखाने जो है वो अच्छी तरह से भून जाएं। बहुत ज़्यादा घी का प्रयोग आपको नहीं करना है, हल्का सा घी का प्रयोग हम इसमें करेंगे और मखाने डाल करके इसको हम हल्का हल्का ड्राई रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे, जिससे कि ये खाने में टेस्टी लगते हैं और फ़ायदा भी करते हैं। गैस का फ्लेम आप बिल्कुल धीमे रखें और इसको आप चलाते रहें, ऐसे ना छोड़ें। ऐसे छोड़ेंगे तो ये बहुत जल्दी जल जाते हैं, इसलिए आप इसको लगातार चलाते रहें और इसको आप अच्छा ड्राई रोस्ट कर लें।
हल्के हल्के जब ये सुनहरे रंग में आने लग जाएँगे ना, भूरे रंग में आने लग जाएँगे तो तो आप गैस को बंद कर दें। और जब ये ठंडे हो जाएँगे ना तो आप इसको एक डब्बी में भर करके स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो ज़्यादा मात्रा में भी आप इनको भून करके तैयार करके रख सकते हैं, ताकि बार बार आपको इसे ना भूनना पड़े। अब इसका प्रयोग आपको कैसे करना है? आपको एक मुट्ठी मखाना लेना है और उसके साथ में आपको एक ग्लास हल्का गर्म दूध लेना है। चाहे तो आप नाश्ते के समय में इसको ले सकते हैं, सुबह जब आप ब्रेकफास्ट करते हैं तब आप ले सकते हैं, या शाम को जब स्नैक्स खाते हैं ना तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, या फिर रात को सोते समय आप इसका प्रयोग करें। जब भी आप दूध पीते हैं ना तब आप साथ में मखाने का प्रयोग ज़रूर करें। और दोस्तों, जिनको हड्डियों में जोड़ों में दर्द रहता है ना, कैल्शियम की कमी रहती है, उनको दूध का सेवन रोज़ाना ज़रूर करना चाहिए। कई बार हम सोचते हैं कि दूध पीने से हम मोटे हो जाएँगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दूध का सेवन आप ज़रूर करें। दूध हमारे शरीर को, हड्डियों को ताकत देता है। और ये जो पाउडर है, इसका प्रयोग आपको कैसे करना है, आपको एक चम्मच भर करके इस पाउडर को दूध के साथ में लेना है। चाहे तो आप पाउडर को दूध के अंदर मिला लें या फिर ऊपर से पाउडर खा लें और गरम-गरम दूध पी लें। शुरुआत में जिनको हड्डियों में ज़्यादा दर्द रहता है ना, कैल्शियम की कमी रहती है, तो आप दो चम्मच इसका प्रयोग करें और धीरे-धीरे आप इसकी मात्रा को कम भी कर सकते हैं। जब आपको लगता है कि कैल्शियम की कमी अब पूरी हो गई है तो आप इसको थोड़ी मात्रा कम करके भी ले सकते हैं। लगातार आप इसको प्रयोग करते रहे, कोई समय सीमा नहीं है इसकी। जब तक आप इसका प्रयोग करते रहेंगे आपको फ़ायदा करता रहेगा। आप इसको एक बार लेना शुरू करेंगे ना तो आप खुद देखेंगे कि आपकी जो हड्डियों के जोड़ों के दर्द है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएँगे और धीरे-धीरे कैल्शियम की जो कमी है बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। एक नई चुस्ती, फुर्ती और ताकत आप अपने शरीर में महसूस करेंगे। दोस्तों, अपनी हड्डियों को एकदम मजबूत बनाए रखना चाहते हैं तो आज से ही इस पाउडर का प्रयोग करना शुरू कर दें। और आज की जानकारी, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।